इस्तुम्पा आकार विरित महापासन कालिन स्मर्को के अस्तियत लोपिय परूपों में एक है जो अन्ये परूपों के साथ पूर्वद अच्छिन भारत में मिलते हैं। कपर बड़े सेलाखंडों के वित के घेरे के अंदर पत्थर की रोडियों के धेर से बने होते हैं भूमी गत दफन के सोरूप के आधार पर इन्हें तीन परकारों में बाटा जा सकता है गरत वाले दफन सब प्रेटिका में दफन और चिता रूपी अथवा अन्य पर रूप के गपस्म कलास वाले दफन स्तूपकार विर्टों के अंतर गरत गरत वाली अत्योतियों में परकर्तिक मिट्टी के घेरे गड़े होते जाते थे ज्वाम तोर पर फिर्टाकार वरगकार और आयताकार होते थे कंकाली अवसेश और फनीचरीन गंड को के फरस पर रखे जाते थे फिर वी ये गड़ के मिट्टी से उपर सते तक भर दिये जाते थे ही मिट्टी या तो उस गड़े को खोद कर निकलती गाली जाती थी अन्ये कहीं और से लाई जाती थी इस मिट्टी की भराई के उपर स्तुम तीला का धे रखा जाता था जो या तो पतली परत वाला अथवा जमीन की सते से तीन से चाल फीट उचा होता था और उसे पत्थर पत्थरों के वृत से घेर दिया जाता था ऐसी गरत अथिष्टा चिंगलपुट तमिनाडू चितरदुग और गुलवर्ग जिलो करनाटक में अनेक स्थलों में पाई गई है सबदादिक अर्थ में सब पेटी का मिद भूमी से बना ताबूत है सब पेटी काओ वाले स्थुपा कार वर्ग गरत त्योरिष्ट की तुल्ना में अधिक दूर तक फैले हैं वे हैं उपर में वर्गीत गरत अत्योतियों जैसे हैं लेकर कंकाली अफसेश और फरनीचर ने धेड़ एक आयताकार वी मुर्टी वाली सब पेटी का में रखे गए हैं ये सब पेटी का आम तोर पर एक उन्नत तोरदर वीत मुर्टी वाले धंग से युक्त होती है जिससे पैदे में पाद, पत्या और थोड़े उचे तल और परियाए कैप स्टॉन होते हैं कहीं कहीं सब पेटी काओ के पैर नहीं होते लेकिन वह यह तो मित्र पात्रा अत्वा भांड पर आधारित होते हैं अत्वा सीद्य फरस पर रखी जाती थी इस तारहा की महापासान कारिन सरचनायत मिनाडू के दसीन अकोटा जिल पूट और उत्री खेट जिलो और कनाटक के कोलर जिले में पाई जाती थी यह अंदर पर देश के दच्चिनी जिलो में भी मिलती है यह तपी वहाँ उनकी संक्या अपेक्सक्रीत कम है इस्तूपाकार विर्टों के अंदर वाली घबसम कैलास और अकोटिया उपर की वरगित सवपेटी का वाली अत्योष्टियों के ही भिन रूपो रूप है यह बहुदे गए गरत में रखे जाते थे यह गरत धरतल तक मिट्टी से भरे जाते है और बहुदा उन पर एक कैप्स्टों रखा जाता है जिसके बाद सत्य परस्तूम के धेर जो वत्योष्टित का निसान होता है पत्थरों के वित के घेर दिये जाते है मुखे रूप से यह केरल में मिलते है लेकिन तमिनाडू के दच्छी नाकोस्ट, मुदुरे, तीचूर, पल्ली, कोट्यूर, निलगिरी, समेल, तीगरपुट, कनाटक के कोर, बंगलोर, होस्ट, छितरदुग, बिलेरी, रायचूर और गुलुवर्ग, जिलो अंदर परदेश के कई, जिलो और महराश्ट में नागपूर के आसपास के छेत्रों में भी इनके पाय जानी की सुचना मिली है पत्थर के वरीत, यह है भारत में सर्विधिक समाने तोर पर पाय जाने वाले महपासान काली समरक है जिससे खुदाई करलू टोपिकल इत्यादी महपासान काली समरकों के विभित रूपो गरतो अथियोष्टी के भिन परकारो अधिस्तम स्तूपो स्तंभो विभित सथे के उद्वुकार पत्थरो वाले तावुतो तूपाकार विर्दो इत्यादी का पता चलता है यह है पराय दीप के दच्छिनी छोर से लेकर नागपूर के छेतर तक और उत्तर भारत के बिभिन भागों में जाहमा अपासान काली समरकों को का पता चला है लब्द है लेकिन इस सैनी में सिर्फ वैसे ही पत्थर के वित सामिल है जिसमें विर्दो के भीतर स्थूपों के प्रियायत भारी नहीं की गई और जो नास पाती के आकार के भस्म कैलासो अथ्वा सव पेटिकाओं के साथ अथ्वा उसके बेर धोस्ति गर्त वाले इस सैनी में समर्गक स्थूपों कार विर्दो से सिर्फ इस अर्थ में भीन है की इस विर्दो में स्थूपों के धेर होते है और फिर भी अन्य बातों में स्थूपों विर्दो के तरकात उपर में वर्गित सभी तीन परकार की सैनी में सामिल है ऐसा लग सकता है कि उस्तूपकार वृत्तों और पत्थर के वृत्तों में इस विवेदी करन के कोई खास चीये नहीं है लेकिन चिंगल पूट के निकट सानूर जैसे कुछ तलों में यह है अगल बगल लेकिन अलगलक सम्हूं में मौचूद है इसलिए कुछ विवेदों के आधार पर वहवित्तिक सेनियों में रखे जाते है गद अथोस्टिया अथोस्टिया को नास पाती अथवा कूटे के आकार वाले कस्म कैलासों में सब के बड़े सूकर अथवा हाथ के आकार वाले मतभान में अथोस्टिक समंगियों के साथ वैसे ही भूमिगत में दफन किया जाता है जो खास कर इसी देश से कड़ी पराकरतिक मिट्टी और कभी कभी आदार वो चटान में खोदे जाते है और फिर भी इन गाठो को भर दिया जाता है यहां तक की सीधा स्रम स्थम का भी कोई चिन नहीं होता किस्म के लास वाली इन अथोस्टियों में कोई महापासान संगरन नहीं होता लेकिन चिंगल पूर्ट जीने जिले के अमरीत मंगलनम जैसे कुछ तलो में साफ्टिक की चिप्या सिम मिसिक मिट्टी के कुछ छोटे छोटे धेरो से अतोस्टियों के स्तान का पता चला है सच पूछा जाए तो इस वर की अतोस्टियों को महापासान काली नहीं अतोस्टियों समर्कों के अंतरगत नहीं रखा जा सकता है क्यूंकि उसमें संबत कोई भीमा पासानिय बलकि कोई पासानिय संकलन भी पत्थर के विथी तत्वा कैप स्टोन के रूप में नहीं मिलता लेकिन धेंग भटा पासानिय काल सहलाल बरतन और लोहे समागिरों के उप्योग में लाई लाने के कारण उनमें दचिन भारत के समय महा पासानिय विसे इस्ताय तो परिलक्सित होती ही है पर रूप वर की करन के डिश्टी से कबर ये निर्मीत महा पासानिय तोस्टियों में प्राप्त अपने पर रूपों में समरूप है इसके अंतरित परियाए ये परियाए उन्नी छेतरों में हैं जहां धेंग महापासान कानी अथोष्टियों पाई जाती है वास्तों में सत्य की अकरती को छोड़कर कस्म कैलास वाली अथोष्टिया महापासानी है में विशता पत्थर ये श्तूं विरीत के अंतरगत स्रम कैलास वाली अथोष्टियों से अन्य किसी रूप में भी भीन है महापासानी संगों में रहित कस्म कैलास वाली अथोष्टियों तमिनाडू में आदी जन कलू गोपाल सीमा पारुबू अत्वा दर्जू अन्य स्थलोखास कर मुदेर चीचूर पली कोटो बलू सोम और दच्चिना कोटो जिलू में परते गाउं में पाई गई है हाँ करनाटक और अंदर परदेश में ये अवस्य ही कम है उत्तर पच्छिम मदे और कालिन कबसे पासान काल के अन्य स्थलों में दिखलाई पड़ती है लेकिन इसका स्थम दच्चिन भारत की कश्म के लास वाले तोष्टियों से अपून भीन है लेकिन उत्तरवादी का पून वाथी से किसी ना किसी रूप में गोत्रिय सम्मंद हो है ही कबरो के टिले कबरो के टिले अत्वा मिट्टे के टिले भूमी गद अफ़न में पिथिक किस्म के है वह विर्दकार अत्वा गोला अत्वा अंड़कार हो सत्ते है वह पत्थर के विर्दवा अत्वा खंड़कों के घेरे भी हो सत्ते है और नहीं भी भारत में इस तरह के कस इसमरक बड़ी संक्या में नहीं पाए गए है फिर भी कर्नाटक के हसन जिले में ऐसे समारा को प्लब्ध हुए है कि दोस्तों ये इसके हत्यार है जो आप देख सकते हो ये उजार है उनके महापासन का लिए जिनकी नाम दराके मानविक्रित तुसकी तलवार भाले चन्ना काटेदार चर्की परसू कुठार सकदिन कुठार दुलारी कुलहडी चडमुना कुठार महापासन कालिंग अथोष्टियों में कबर की समगरिया महापासन कालिंग अथोष्टियों से लेकर अनिक परकार के परदात मिले है जो महापासनी संस्कीति के हद्धिन के लिए बहुत महत्पून है ऐसा पाया गया है कि उत्तर पुरा पासन काल से ही अनिक कारकों से मितिक और अभी परिया अथोष्टी परदन के जाती है महापासान कालिंग जन समाज चिरकालिंग दीतिरवाज्यों के अपवाद नहीं थे और इसलिए उन्हें विसाल और भारी स्रम संदिर संदियों के निर्मान के कश्ट उठाए उन्होंने उन समादियों को ःवसक्त समाग्यों के समभव स्विक्रित किया उन्होंने इस परदा को इसलिए आवसक्त समझा क्योंकि ये मितिकों ये परलोग के जीवन में विश्वास करते थे यही कारण है कि मित्त को को उनकी मुलबूत अवस्टाओ की सामागी के साथ अफसर करने के लिए अप्यूक्तिस्तान प्राप करते थे भारत विशेशकर दच्छीन भारत में महापासन संस्कृति में कबर में रखे जाने वाले अप्सकर में निम लिखत बस्तुए सामिल थी अनिक परकार के मित्त बांड उजार उप्योग जिस्यादी कांस लोए के और अनिक पत्थर या तामबे के बने होते थे पक्की जाते थे अथवा कभी बाहर कान या नाक के जेवर बाजुबंद अथवा कंगन का मुकुट साथ ही वैसे ही भूसी की विद्मान था के संकलित होता है धन तथा कुछ अन्य परकार के अनाज पोसो की कंकाली अफसेस भी मिले है जीवी का परवित्ति युपलव्द पुरा तत्विक अफसेसो पुरा वनस्पतिक और पुरा जन्तु समासे का यू एस मुर्ती 1993 में दुवारा किया गया विस्तार अभी विसलेक्षन और करतिपे पडियावन नियकार को से उसके पसपारिक संबंद एक ऐसी महापासान काल काल की महापासान काल की अर्द व्यविसत्ता का संके देते हैं जो मुख्यत किर्सी पसुचारी थी और उसमें अन्य परकार के सिल्प महत्तिपून भूमी का निभा रहे थे तथा परतेक्स उसमें सभी एक दूसरे से सह जीवी संबंद में जुड़े हुए थे अब हम उसकाल की जीवी का परविर्टी परविस्तार से चर्चा करेंगे किर्सी महापासान काल के दोरान उनकी अर्द व्यवसत्ता किर्सी अधारी थी दरसल महापासान कालिय निर्माताओं ने सिचाई पर अधारित किर्सी की उन्नत विधियो को बड़े पैमाने पर लागू किया था एच हेट और एन आर बैनर जी जैसे विद्वानों का माना है कि महापासान कालिय निर्माताओं ने दर्चिन भारत में टेक और इरीगेशन टेकी द्वार सिच्चाई का परवंदन किया और इस परकार किर्सी विवस्ता में करांतिक कारिव परिवर्तन ला दिये उनकी माननेता सक्से पराधारित है कि महापासान बड़े पत्थर निर्पवाद रूप से पहड़ियों के ढंग ढाल अत्वा उत्थली भूमी पर संकेतली है जो सिच्चाई के लिए वो प्यूक नहीं है क्यूंकि वह किर्सी योग्य भूमी पर अतिकर्मन नहीं करते इन बड़े पत्थरों में कुष्टो गर्मिक रितू में धेको के किनारे परतिक होते हैं वास्तम में वर्सा रितू में पानी में दूप जाते हैं फिर भी परसन उठता है कि यदि तक्त बंदन वास्तम में थे तूप वे हैं मानम निर्माता थे क्या उसमें जमा किया गया पानी खीती के लिए परियाप्था कुछ तलों कुछ तल नदियों के तक पर है क्या इस अर्थ ये है कि महापासन कानी जन समाज नदी के जल को किर्सी के काम में ला रहा था फिर भी कुछ इस थल तो जंगल में मिले है जिन में ना तो सिच्चाई के लिए भूमी और ना कोई कुंडा अनेक स्थल ऐसे है जहां कुंडा नहीं है अपरोज समस्य के आधार पर भी नर्सिहा मानते है कि दच्चिन भारत में कुंडा सिच्चाई का परबंदन करने वाले महापासन कालिय निर्माता नहीं थे निस्य ही ये है एक सुवेदित तक्त है कि प्रोगेती हासिल काल से ही मानव समाज ने वहां रहना सुरू किया जहां उनके निर्भा के लिए जल का निस्ताही सुरोत मौजू था ये कुंडा इसलिए ऐसे प्राकर्तिक समरोवर रहे होंगे जो उनकी दैनी का वस्ताओ के लिए जर पूरती तो करते थे लेकिन सिचाई के लिए नहीं फिर भी अधिकांस विद्वानों का विश्वास है कि ये है सरोवर उनके घरेलू जीवन और उनकी हसलों के लिए जल क पूरती करते थे उनके अनुसार कुंडसी चाई परनाली दचिन भारत में निसेहिमा पासन काले निर्माताव द्वारा लागू की गई ये है परनाली पच्चिस सो वर्सों से अधिक अब तक चल रही है इस अथीप परबुंद और वहबार कुसल समुद्धों ने या दियान में रखा की उपचाव किरसी योग्य भूमी उनकी कबरों के अतिकर्मन के कारण भेगर नहीं हो जाए अनुवर्ग गीरी पीट पत्रीली और कंकड़ी भूमियों को उन्हें अपने कबरों के लिए इस्तमाल किया जबकि नीचे की सेते भूमी को किरसी के लिए सुरिसी तरखा क्योंकि लेकिन साइद उन्होंने ये है भी सोचा होगा कि मित्र पुरवजो की आत्मा ना सिर्फ उनकी किरसी भूमी की रखवाली करेगी वर्नन उसे ध्यान धने से परिफुक्त भी कर देगी इसलिए उन्होंने तमिनाडू में चिंगल पुट जिले के उत्तर में रूल में अपनी किरसी भूमियों के बीच में विसार परंतु रित मोड मैं पत्थर में पत्थर की मेज बनाए चावल जो मुक्यत सिचा या धारित फसल है निसे ही उनका मुक्य आहर था धनी की भूसिया और बिख्रे धान ये दाने की सूचना संबर्ग छेतर में ने खोदी गई कबरों से मिली है जैसे कि संगम साइते अनुपरमानित किया गया चावल अत्तित पराचिन काल से ही दचिन भारत के लोगों का मुक्य आहर रहा है और आज भी है पूरा वन वनस्पतिक दसे से संकेत मिलता है कि दचिन भारत में महापासन काल के अन्य फसलों भी उपजाई जाती थी जैसे रागी गेहू कोदो, बाजरा, साबूल, सेम, कुथित्री, मैसूर, बेट, बटर, सुकरू, चुकंदर, रूई, इत्यादी पसू चहित्रता बी सीओ महापासन कालिन स्थारों में मावेसी, भेड, बक्री, कुत्ता, सुर, गोड़ा, भैंस, मुरगा, गदरा, इत्यादी पालतों पसूओ के अफसीसों के समास्य से पराप्त हुए है बीभीन स्थालों में इन जीव जन्तों के अफसेस के अधार परनुमान लगाया है कि इन स्थालों में मावेसी, भेड, समेत की अन्यव पालतु जानवरों पर परधानता है इन सभी स्थालों में निर्पादन रूप से कुल जीवन जन्तों के सम्हू में इनकी संक्या 60% से अधीक है इसे दो महत्कुन बातों का पता चलता है पथम पून के नवपासान की पसु पालन की परंपरा जारी रही और दूतिय ढोर पसु चाहित भेड़ बकरी की पसु चाहितरता नहीं महापासान समाज का परधान वैवसाय था पालतु सुवर और मुर्गियों के अफसेज की उपसित्ति कही इस्तेलोग पर छोटे पैमाने पर सुवर पालन और मुर्गि पालन के संके देती है आखेट और महिंगिरी भरंगरो बर्चरो और भालो जैसे आखेट के उपकरनों से जाहिर होता है कि सिकार से खाद अपुत्ति में विधी की जाती थी बड़े पैमाने पर पत्थर के गोले के प्राप्ति से अभी परमानित होता है कि धेरवस सायद महापासान करनी लोगों दुआरा केट के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला अनिय उपकरन था वे भीन स्थलो से जंगली सुवर लकडवगा कंकाली अफसेशों से जाहिर होता है कि इसका सिकार किया जाता था ये और ये है आहार परनाली के आंग थे आज भी इन वने प्राणियों में अनेक उन छेत्रों में अथ्वा उसके इद्गिरित पाई जाते हैं टकाल गहाट से पक्की मिट्टी के जार के निम जन पका और तखन से बसी अत्वा येलिस्वर स मचली के वास्तविक कंकाली अवस्यस किसी है तरसाते है कि महापासान के लोग मचली भी मारते थे पुरादोगिक उद्योग और सिल्प घेलू और संस्किती मसलू में ने सामाजी अवस्ताओ को पूरा करने के लिए साइक आर्थिक कारिये कालपक की कुसर सरचना अध्यावार अध्यावासक और अध्योग घंगो से समधित क्या कलब लाहोर कुटाइगिरी कुमकारी मनिकारी डालिया निर्मान और पस्तितर कर तक जो महापासान सामाज के अन्ये आर्थिक कारिये थे कवन्न नीचे दिया रहा है क्योंकि इसमें और उत्पादन की प्रात्मिक विद्यों और अन्ये स्वर सम्मंध है धातू ऐसे अन्येक महापासानी स्थल है जिसके बारे में पूरी संभावना है कि लोहा तामा सोना चांदित्यादी वस्तूओं के उत्पादन स्थल है इन स्थलों पर अत्वा उसके निकट पुटालियों पिगलाए की मिट्यों चिकनी मिट्टी की सूठी काओ के रूप में प्राप्त पुरत अत्विक से लोहो अस्तुको के टुकडे और लोहे तथ तामबे के मेल जैसी समग्यों की विधानमता और प्राचिन तामबे लोहे के खदानों अत्वक्त खनी संसादनों के निसान लोह करम के उद्योग है उपलब्द पुरत अत्विक समस्य कुठारों फालों फटकों हसियों कुदालों इत्यादी धातु निर्मित उपकरणों के उप्योग का संकेत देते हैं खुठारों का उप्योग कुथरों के काटने अथवा जानवरों को साफ करने के लिए होता था खेती के लिए फावडों का